इस धरती में सब कुछ डिपेंड करता है आपका कम्युनिकेशन स्किल के ऊपर, चाहे वो रिलेशन हो, चाहे आपका बिजनेस हो, चाहे आपका सक्सेस, सब कुछ डिपेंड करता है इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल के ऊपर। हम जब किसी से कुछ भी बात करते हैं तो जैसे इस धरती में सब कुछ का मैस्कुलाइन फेमिनाइन दो चीज होता है। यहाँ पे मैस्कुलाइन फेमिनाइन का मतलब एग्जैक्टली वो चीज नहीं है जो आप सोच रहे हो। कम्युनिकेशन में ऐसे अगर हमने सोचे, जैसे मैस्कुलाइन का मतलब आप क्या समझते हो? Strong, robust and, uh, outward, and feminine का मतलब है सॉफ्ट, टेंडर, स्मार्ट, इस टाइप का। मतलब कम्युनिकेशन में ये दोनों चीज बहुत जरूरी है। अगर मान लो कि आप बात कर रहे हो तो you should be strong enough, emphasize enough करे कि you are at that time whatever you are expressing that is outgoing, वो आपका मैस्कुलाइन वाला होना चाहिए। बट जब आप भी कोई चीज सुन रहे हो, यू जब सुन रहे हो तो उस टाइम में सॉफ्ट, टेंडर, स्वीट ये सब चीज होना चाहिए, सो that जो कम्युनिकेशन हो रहा है वो इफेक्टिवली हो पाए। बहुत सारे कम्युनिकेशन में ऐसे देखा जाता है कि एवरीवन इज स्पीकिंग, आप किसी से कम्युनिकेशन कर रहे हो, दोनों ही बोलता जा रहा है और दोनों ही मैस्कुलाइन यूज कर लिया तो वो इफेक्टिव कम्युनिकेशन कभी नहीं होगा। और दोनों ही फेमिनिन का कोई दोनों ही सुनना चाहता है, बोलना कोई नहीं चाहता है, दोनों ही सुनना चाहता है, तब भी इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं होगा। मतलब इन दोनों जो स्किल है इसको आपको समझना पड़ेगा एंड कब कौन सा यूज करना है। जो जितना इफेक्टिवली इसको यूज करते हैं वो उतना अच्छा कम्युनिकेट कर पाता है। मतलब रिलेशन में मैं बहुत दुखी हूं, आप कोई ना कोई मैस्कुलाइन फेमिनाइन का प्रॉब्लम है, आपने ढंग से कम्युनिकेट नहीं करते हो चीजें, और नहीं तो आप सुनते नहीं हो, दोनों में ही प्रॉब्लम होगा। मतलब हर आदमी को, हर पर्सन को, नॉट ओनली आदमी, इसमें एवरीवन इन्वॉल्व, हर पर्सन को ये दोनों चीज का ध्यान रखना पड़ता है कि if I want to communicate something effectively, तो कभी मुझे मैस्कुलाइन यूज करना है, कभी मुझे फेमिनाइन यूज करना है। अगर आपने हमेशा मैस्कुलाइन में लगा, लगे रहोगे तो कम्युनिकेशन नहीं होगा। अगर हमेशा फेमिनाइन में लगे रहोगे तब भी कम्युनिकेशन नहीं होगा। एंड कम्युनिकेशन ना होने से आपका रिश्ता खराब होगा, आपका जिंदगी खराब होगा, आपका रिलेशनशिप खराब होगा। तो इसलिए बहुत अच्छा से कम्युनिकेशन होना बेहद जरूरी है। इंसान एक इंसान से जोड़ता कैसे है? Due to your communication skill. आपको अच्छा आपको बुरा बहुत हद तक डिपेंड कर जाता है आपका कम्युनिकेशन स्किल में। हाँ, आपने क्या करते हो उसमें भी डिपेंड करता है, आप क्या सोचते हो वो भी डिपेंड करता है, लेकिन ज्यादातर डिपेंड करता है आप कैसे बोलते हो। इस धरती में एवरी वन चाहते हैं कि मुझे प्रेज करे, लेकिन वो ऐसे भी है कि सबको मक्खन लगाने वाला प्रेस सबको पसंद नहीं है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जो भी कम्युनिकेशन आप करते हैं, जिससे भी करते हैं, जिस चीज से रिलेटेड भी करते हैं, that should be crystal clear, masculine में आ जाए। जो आप बताना चाहते हैं आप बताइए, और at that time that is masculine वाला सिस्टम रहेगा। मतलब आपको एम्फसाइज करके बोलना पड़ेगा, you should be confident है ना जो आप बता रहे हो। और जब आप सुनते हो तब भी you should be a good listener. और गुड लिसनर जो है वो तभी बन पाएँगे जब उस टाइम में आप जो है फेमिनिन वाला जो कॉन्सेप्ट है उसको यूज करेंगे। इसलिए हर चीज का जैसे, अ, पुलिंग स्त्रीलिंग होता है, एक कम्युनिकेशन का भी होता है। इसको भी अगर ढंग से यूज करे तभी ढंग से कम्युनिकेशन हो पाता है। लेकिन इसका उस एक्चुअल जो मैस्कुलिन फेमिनिन से कोई मतलब नहीं है। मतलब ये होता है कि जब हम बात कर रहे हैं और जब हम सुन रहे हैं, हम खुद ही इस दोनों शक्ति जो धरती में देखो ना, सब कुछ ऐसे क्यों बनाया भगवान ने, सब कुछ मैस्कुलिन फेमिनिन में क्यों बनाया? एवरीथिंग उसमें एक सॉफ्ट टेंडर स्वीट एक चीज है, एवरीथिंग उसमें स्ट्रॉन्ग आउटवर्ड रोबस्ट एक चीज है। हर चीज में ऐसे क्यों बनाया? अगर इलेक्ट्रॉन है तो नेगेटिव है तो पॉजिटिव प्रोटॉन है, अगर मैग्नेट का नॉर्थ पोल है तो मैग्नेट का साउथ पोल है। तो ऐसे हर चीज का जब ऐसी चीज रहता है तो मतलब हमारा कम्युनिकेशन का भी है। तो आप चाहे इंटरव्यू में बोले, इंटरव्यू में बात करें, भाई इंटरव्यू में ऐसे नहीं कि आपको सिर्फ बोलना होता है, आपको सुनना भी होता है। और आप अगर गुड लिसनर नहीं है, बोलते ही जाए, ढंग से सुना ही नहीं बात क्या बोलना चाहता है, क्या पूछना पूछ रहा है वो ही नहीं पता, और आपने बोलते रहोगे तो फिर आपका कम्युनिकेशन नहीं हुआ ठीक से एंड आप इंटरव्यू में फेल कर जाओगे।
जीडी होता है, ग्रुप डिस्कशन होता है, उसमें अगर हमेशा पूरा throughout the, uh, group discussion अगर अपने मैस्कुलाइन पावर में रह गए तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि you are not a good listener. वो पकड़ लेंगे, जो जजमेंटल, जजमेंट रहता है, वो जज रहता है, वो पकड़ लेंगे, भाई तुमसे नहीं हो पाएगा। तो for a good communicator you should be both as listener and speaker. जब आप स्पीकर मोड में हो तो आपको मैस्कुलाइन समझना है, और जब आपका लिसनर मोड में हो तो जाके फेमिनाइन समझना है। ये समझने से आपका कम्युनिकेशन कई गुना बेहतर हो जाता है। एंड रिलेशन में, फैमिली में, रिश्तेदारी में, आपका ऑर्गेनाइजेशन में, आपका बिजनेस में, हर जगह में काम करता है। इसलिए ध्यान रखें, जब भी कोई बात करे उस तरह से करे सो that सारा, सारी दुनिया अपना बन जाए। और ऐसे अगर बात करेंगे सारी दुनिया अपना बनेंगे।